गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय हैं सामान्य समय नहीं हैं यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाई से अंकित हो रही अमीट स्मृती रेखाएं हैं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गज़ी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की नक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पावन दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिन के आशिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समाएं हमारे आश पास उपस्तित है मैं इनसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पूरवख नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से च्छमा याचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक ये कारिय कर नहीं पाए है आज वो कमी पुरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगवन पर पुझ्य संत तुल्चिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्थे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देशवासी हर्थ से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देशवासीों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम बिराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्द तरीके से ही बना भाव